हेलो नमस्कार। यदि आप लोग भी Bihar DElEd संयुक्त प्रवेश परीक्षा में शामिल हुए थे और अपने काउंसलिंग का इंतजार कर रहे थे तो फाइनली आपसे वो बताते हैं कि आप सभी का जो भी Online Counselling का जो भी डेट है वो आ चुका है। अब आप सभी लोग अपना जो भी काउंसलिंग हुआ ऑनलाइन के माध्यम से करा सकते हैं और साथ ही साथ अपना जो भी कॉलेज का जो भी चयन है वो कर सकते हैं। जो भी स्टूडेंट है उन्हें अपना रैंक कार्ड डाउनलोड कर लिए हैं, उसका जो भी रिजल्ट है वो आ चुका है, स्कोर कार्ड भी डाउनलोड कर लिए हैं। अब आप सभी लोग अपना जो भी काउंसलिंग है वो कर सकते हैं। तो काउंसलिंग जो भी कीजिएगा इसमें आपसे वो Registration और Choice Filling करना होता है। तो आइए हम आपसे को दिखाते हैं कि किस प्रकार से आप सभी लोग अपने मोबाइल फ़ोन से घर बैठे स्टेप बाय स्टेप अपना जो भी काउंसलिंग है वो कर सकते हैं। इसमें आपसे को किस प्रकार से कॉलेज का चयन करना जिससे कि आपसे को सरकारी कॉलेज मिलने का चांस अधिक रहे, क्योंकि यदि आप लोग का कम भी नंबर आए हुए हैं तो भी आपसे का भी चांस रहेगा कि आपसे का सरकारी कॉलेज मिले। तो स्टेप बाय स्टेप डॉक्यूमेंट क्या क्या लगेगा, किस प्रकार से Choice Filling करेंगे, वो प्रक्रिया हम आपसे को दिखाएंगे। इसलिए सभी से रिक्वेस्ट है कि बिना स्किप किए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो सबसे पहले मैं आपसे को बता दूँ कि इसका जो भी लिंक है वो कहाँ पे मिलेगा। तो हम आप सबको बताते हैं कि सबसे पहले आप सबको गूगल को ओपन कर लेना और यहाँ पे सर्च कीजिएगा Gulshan Study dot com. जैसा कि यहाँ पे आप सभी लोग देख पा रहे हैं, जैसे ही आप सभी लोग सर्च कीजिएगा तो जो भी आप सबका पहला पेज आएगा उसी को ओपन कर लेना। इसका लिंक मैं आप सबको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जिससे कि आप सभी लोग यहाँ पे आ आ सकते हैं। यहाँ पर आने के बाद आपसे वो कुछ इस प्रकार से ऑप्शन देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं एक यहाँ पे न्यू अपडेट का सेक्शन दिखाई दे रहा है, Bihar DElEd counselling 2023 Registration Choice Filling 2023, ऐसे करें, इस पर क्लिक कीजिएगा। इस पोस्ट पे जैसे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे पूरी पोस्ट खुल करके सामने आ जाएगी। यहाँ पे पूरी डिटेल में यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप जानकारी बताई गई है कि आपसे का जो भी ऑनलाइन एप्लीकेशन का जो भी डेट है यानी कि Choice Filling का वो कब से कब तक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ऑनलाइन एप्लीकेशन का जो भी स्टार्ट डेट है वो तीस दस दो हज़ार तेईस तक है। वहीं आपसे का जो भी लास्ट डेट पाँच ग्यारह दो हज़ार तेईस तक है। इसके बीच ही आप सभी लोग अपना काउंसलिंग करेंगे। यदि आप लोग इसके बीच नहीं करते हैं तो आपसे काउंसलिंग का डेट समाप्त हो जाएगा। वहीं पेमेंट की बात करें तो यदि आप लोग E W S, B C और ई बी सी और you are के कैंडिडेट हैं तो आप सबको पाँच सौ रुपये का जो भी काउंसलिंग का फी है वो लगेगा। वहीं यदि आप लोग एस सी, एस टी और दिव्यांग के कैटेगरी वाले स्टूडेंट हैं तो आप सबको तीन सौ पचास रुपये का जो पेमेंट है वो काउंसलिंग करने में लगेगा। उसके बाद नीचे आएगा तो यहाँ पे आप सबको देखने को मिलेगा तो काउंसलिंग में क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा वो सारे यहाँ पे आप सबको दिया गया है, तो वो डॉक्यूमेंट देख लीजिएगा। उसके बाद नीचे आएगा तो यहाँ पे आप सबको जो भी मेरिट लिस्ट कब आएगा वो देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे इंपॉर्टेंट लिंक में आना है और यहाँ पे देख सकते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन का जो भी यहाँ पे लिंक है वो प्रोवाइड किया गया है, तो यहाँ से आप सभी लोग अपना ऑफिशियल नोटिफिकेशन देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ देख सकते हैं direct link to apply for counselling 2023, इस वाले लिंक पे क्लिक कीजिएगा। जैसे ही आप सभी लोग इस पर क्लिक करते हैं तो आप सभी को नया पेज पे रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे कि आप सभी के सामने उस प्रकार से इस प्रकार से ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आप सबको लॉगिन करने का ऑप्शन दिया जाएगा। यहाँ पे सबसे पहले आप सभी का जो भी एडमिट कार्ड पे रोल नंबर होगा वो यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद जो भी आप सभी का डेट ऑफ बर्थ है रोल नंबर पे वो यहाँ पे डालेंगे डेट ऑफ बर्थ। चलिए मैं आप सबको डेट ऑफ बर्थ और रोल नंबर डाल करके सबमिट बटन पे क्लिक करके आगे प्रोसेस दिखाता हूँ। जैसे ही आप सभी लोग उस पर क्लिक करेंगे तो जो भी आपसे रजिस्टर मोबाइल नंबर होगा उस पर आप सबको फोर डिजिट का जो भी ओ टी पी है वो सेंड किया जाएगा। उस पर आप लोग को यहाँ पे ओ टी पी डाल करके सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है।
सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद आप सबको इस प्रकार से देखने को मिलेगा। यहाँ पे जो भी आप सबका डिटेल रहेगा, एप्लीकेशन का डिटेल, और वहीं यहाँ पे देख सकते हैं जो भी आपसे का पेमेंट लग रहा है काउंसलिंग में वो यहाँ पे देखने को मिलेगा। और जो भी आपसे का लास्ट डेट है वो सारे वगैरह मैंने आपसे को पहले ही बता दिया। उसके बाद आप सबको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आप सबको सिंपली यहाँ पे देख सकते हैं चेक एविलेबिलिटी का यहाँ पे एलिजिबिलिटी का जो भी ऑप्शन है वो दिया जा रहा है। इस पर क्लिक करके आप सभी लोग अपना एलिजिबिलिटी को यहाँ पे चेक करेंगे कि आप सभी लोग काउंसलिंग के लिए एलिजिबल स्टूडेंट है या फिर नहीं। जैसे ही आप सब लोग उस पर क्लिक करते हैं तो आप सभी को यहाँ पे कुछ इस प्रकार से ऑप्शन देखने को मिलेगा। जो भी आप सभी का कैटेगरी है वो यहाँ पे देखने को मिलेगा और साथ ही साथ यहाँ पे बता दिया जाएगा कि आप सभी का जो भी काउंसलिंग का जो भी पेमेंट है वो कितना लगेगा। तो यहाँ पे सबसे पहले तो आप सभी को काउंसलिंग करने के लिए पहले पेमेंट ही करना होगा। यदि आप लोग कैटेगरी वाइज स्टूडेंट है, एस सी एस टी दिव्यांग, तो आप सबको तीन सौ पचास रुपये का लगेगा। वहीं अदर स्टूडेंट तो आप सबको पाँच सौ रुपये का जो पेमेंट है वो लगेगा। चलिए मैं आप सबको इस पर क्लिक करके आगे दिखा। जैसे ही आप सब लोग इस पर क्लिक करते हैं तो आप सबको पेमेंट पेज पे रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। तो जो भी माध्यम से आप सब लोग अपना पेमेंट को कंप्लीट करना चाहते हैं वो अपना माध्यम सेलेक्ट कर लेंगे। मैं आप सबको हमेशा रिकमेंड करूंगा कि आप सब लोग अपना डेबिट कार्ड से ही अपना पेमेंट कटाएं, इससे आप सबको आसानी से पेमेंट कट जाएगा और आप सबका सक्सेसफुल भी हो जाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले कार्ड नंबर डालेंगे, उसके बाद जो भी आप सबका नाम है वो डालेंगे होल्डर का, उसके बाद एक्सपायरी डेट और जो भी सी वी वी नंबर है वो डाल करके अपना प्रोसीड एज पे पे क्लिक करके अपना जो पेमेंट है वो कंप्लीट करें। पेमेंट जैसे ही करेंगे तो आप सभी को दो से चार मिनट तक लेट लग सकता है। आप सभी लोग घबराइएगा नहीं, आप लोग को ऑटोमेटिक जो भी पेमेंट है वो कंप्लीट हो जाएगा। ना ही रिडायरेक्ट कीजिएगा ना ही कट कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे ऑटोमेटिक पेमेंट सक्सेसफुली हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं गो टू एप्लीकेशन फॉर्म, तो यहाँ पे देख सकते हैं go to application form link दिया जाएगा जिस पे आप क्लिक करें। जैसे ही आप सब लोग क्लिक करते हैं तो आप सबको जो भी आप लोग का इंटीमेशन लेटर यानी कॉमन एप्लीकेशन फॉर्म है वो यहाँ पे आप सबको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे सारी डिटेल है और यहाँ पे आप सबको नीचे आना है, कुछ नहीं इसमें करना है। उसके बाद आप सबको नीचे आना, सिर्फ यहाँ पे आप सबको एक ही ऑप्शन को यहाँ पे भरना है। यहाँ पे देख सकते हैं नौ नंबर में जो भी दिया गया है वो यहाँ पे देख सकते हैं आप सबको इंस्टीट्यूट दिया गया है यानी कि डिस्ट्रिक्ट दिया गया है। तो यहाँ पे आप सभी लोग अपना कॉलेज का चयन करेंगे। यहाँ से जी आप सभी का जो भी कॉलेज का चयन होगा, कौन से कॉलेज में आप सभी लोग एडमिशन लेना चाहते हैं। तो चलिए मैं आप सबको दिखाता हूँ किस प्रकार से आप सब जो भी कॉलेज का चयन है वो करेंगे। सबसे पहले तो मैं बता दूं कि जैसे ही आप सब लोग डिस्ट्रिक्ट पे सेलेक्ट करेंगे तो जो भी आप सब लोग जिस भी डिस्ट्रिक्ट में एडमिशन लेना चाहते हैं उस डिस्ट्रिक्ट में अपना सेलेक्ट करेंगे। जैसे आप सब लोग सेलेक्ट कीजिएगा तो जो भी डिस्ट्रिक्ट में रहेगा कॉलेज वो सारा कॉलेज का नाम यहाँ पे शो करने लगेगा। तो यहाँ पे सबसे पहले अपना जो भी कॉलेज यहाँ पे लेना चाहते हैं तो उसे सेलेक्ट कीजिएगा। ध्यान रहे जिसमें डी I T E यानी कि डाइट लिखा हुआ है वो यहाँ पे गवर्नमेंट जो भी कॉलेज है वो कॉलेज है। और बता दें कि जो भी गवर्नमेंट कॉलेज है वो एक डिस्ट्रिक्ट में एक ही होता है गवर्नमेंट कॉलेज। अदर डिस्ट्रिक्ट में लीजिएगा तो फिर आपसे गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा। तो यहाँ पे बता दें कि लगभग आपसे को तीस कॉलेज को यहाँ पे चयन करना होगा, यानी कि मिनिमम आपसे को यहाँ पे जो भी फाइव कॉलेज का यहाँ पे चयन करना होगा, वहीं आपसे को मैक्सिमम आपसे को तीस कॉलेज चयन करना होगा। तो इसके बीच आपसे को जो भी कॉलेज का चयन है वो कर सकते हैं।
उसके बाद यहाँ पे जैसे ही आप सब लोग जो भी कॉलेज का चयन करेंगे तो यहाँ पे अपना जो भी यदि आप लोग इस कॉलेज को चयन करना चाहते हैं या इस कॉलेज को चयन करना चाहते हैं उस पर चेक बॉक्स पे क्लिक कीजिएगा। जैसे ही आप सब लोग चेक बॉक्स पे क्लिक करते हैं तो उधर यहाँ पे जो भी आप सब लोगों ने कॉलेज चयन करेंगे तो वो यहाँ पे शो करने लगेगा। तो ठीक उसी प्रकार से आप सभी लोग अपना डिस्ट्रिक्ट को चेंज करके या फिर डिस्ट्रिक्ट में जितने भी कॉलेज है वो अपना सीरियल वाइज आप सभी लोग सेलेक्ट कर लीजिएगा। जो भी आप सभी लोग फर्स्ट में लेना चाहते हैं कॉलेज वो ऊपर में दीजिएगा, जो भी सेकंड में आप सभी लोग प्रेफरेंस देना चाहते हैं कॉलेज का वो यहाँ पे नीचे दीजिएगा। जैसे ही आप सभी लोग कॉलेज का चयन कर लेते हैं तो आप सबको यहाँ पे सेव का ऑप्शन दिया गया है, इस पर क्लिक करके अपना जो भी यहाँ पे सबसे पहले एग्री कर लेना है। उसके बाद सेव बटन पे क्लिक करके उसके बाद यहाँ पे सेव एस सबमिट पे क्लिक कीजिएगा। जैसे ही आप लोग सेव एज सबमिट पे क्लिक कीजिएगा तो आप सबको एक प्रिंट आउट निकल जाएगा, प्रिंट आउट आ जाएगा जिसे आप सभी लोग प्रिंट आउट कर लेंगे और इसे प्रिंट आउट निकाल कर रख लीजिएगा। उसके बाद आप सबका फर्स्ट राउंड का जो भी सीट अलॉटमेंट लेटर है वो जारी किया जाएगा। उसके साथ जैसे ही आप सभी लोग अलॉटमेंट लेटर जारी किया जाता है तो उसमें आप सबको अलॉटेड किया जाएगा, तो आप सभी लोग अपना इंटीमेशन लेटर उसके बाद डाउनलोड कर पाएंगे। फिलहाल तो आप सभी लोग वेट कीजिए, जैसे ही फर्स्ट मेरिट लिस्ट आती है तो उसके बाद आप सभी लोग अपना जिस कॉलेज में नाम जाएगा उस कॉलेज में एडमिशन कराएंगे। सो इस प्रकार से आप सभी लोग ऑनलाइन घर बैठे मोबाइल के माध्यम से अपना जो भी Online Counselling Choice Filling है वो कर सकते हैं। I hope ये मेरा जानकारी आप सभी लोग समझ पाएंगे। वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट।